नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। लोकसभा का चुनाव बहुत ज्यादा करीब है और इस समय सारी पार्टियां अपनी अपनी तैयारी कर रही हैं। बसपा सुप्रीमो को लेकर खबर यह है कि बसपा सुप्रीमो ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है, साथ ही साथ टिकट भी घोषित हो चुके हैं, नाम फाइनल हो चुके हैं। तो वो नाम कौन-कौन से हैं मैं आज आपके सामने रखने वाला हूं। दोस्तों, इस बीच बसपा सुप्रीमो के कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद हरियाणा में रथ यात्रा निकाल रहे हैं और माना जा रहा है कि हरियाणा की 10 लोकसभा सीटों को लेकर वो यात्रा पर रहेंगे। उसके बाद उनकी यात्रा उत्तर प्रदेश में प्रवेश करेगी। इस समय की सबसे बड़ी खबर मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। दोस्तों, आ, कहा जा रहा था कि बसपा एक्टिव नहीं है, बसपा सुप्रीमो एक्टिव नहीं है, लेकिन बसपा सुप्रीमो ने अपनी सक्रियता अब दिखा दी है, क्योंकि बसपा ने दिसंबर 2023 में अपना उत्तराधिकारी आकाश आनंद को बनाया है। लिहाजा आकाश आनंद इस समय ग्राउंड पर मौजूद हैं। हरियाणा में उनकी सत्ता प्राप्ति संकल्प यात्रा की शुरुआत कल से ही 1 मार्च से ही हो चुकी है और माना जा रहा है कि ये जो रथ यात्रा है इसका प्रभाव पूरे हरियाणा में न सिर्फ पड़ेगा बल्कि राजस्थान और उत्तर प्रदेश के आसपास के जिलों में भी, दिल्ली के कई इलाकों में भी इसका असर दिखाई देगा। दोस्तों, आकाश आनंद को लेकर एक बहुत बड़ी खबर यह भी है कि आकाश आनंद की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। आकाश आनंद की जान को खतरा था, आंतरिक और बाहरी खतरा था उनको, और इसलिए गृह मंत्रालय की रिपोर्ट के आधार पर बसपा के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद को वाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा दी गई है। अब वो सुरक्षा घेरे में चलेंगे। और आपको बता दूं कि आकाश आनंद के वाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा मिलने के बाद लोग तरह तरह की प्रतिक्रिया दे रहे हैं। लोग कह रहे हैं भाई उनको मिला, चंद्रशेखर को क्यों नहीं मिला, और आकाश आनंद जी को क्यों मिला, चंद्रशेखर को भी मिलना चाहिए। तमाम तरह की चर्चा इसको लेकर है। इस बीच दोस्तों, बसपा सुप्रीमो ने एक और नया दांव चल दिया है। बसपा के ज्यादातर सांसदों का टिकट कट चुका है। जी हां दोस्तों, ये तो बहुत पहले से आप लोगों को पता ही है। कई सांसद जो हैं समाजवादी पार्टी में जा चुके हैं, कई भारतीय जनता पार्टी के साथ जा चुके हैं, एक दो कांग्रेस के साथ जा चुके हैं। एक सांसद अभी भी चट्टान की तरह बसपा के साथ खड़ा है। मैं बात कर रहा हूं नगीना के सांसद गिरीश चंद्र की। गिरीश चंद्र जी अभी भी बसपा में हैं। नगीना जो लोकसभा सीट है वो एससी के लिए आरक्षित है और इस सीट को लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ दोस्तों। इस सीट को लेकर जो उम्मीदवार है उसने सबको चौंका दिया है। बताऊंगा आपको, चलिए सिलसिलेवार तरीके से मैं आपको सूची में जो नाम आए हैं, बसपा ने जो नाम फाइनल किए हैं, जो नाम तय माने जा रहे हैं, उसके बारे में दोस्तों मैं आपके साथ चर्चा करना चाहता हूं। बहुत सारे नाम चर्चा में हैं। दोस्तों, इस बार बसपा सुप्रीमो अपने कोऑर्डिनेटर्स पर भरोसा जता रही हैं, विश्वास जता रही हैं। मौजूदा सांसदों को टिकट नहीं देंगी, वो अपने कोऑर्डिनेटर्स को टिकट देने जा रही हैं। और ये संयोग नहीं, ये एक प्रयोग है। इससे ज्यादा से ज्यादा लोग कहीं ना कहीं बसपा के साथ जुड़ेंगे। बसपा पार्टी अब जन जन तक, लोगों तक पहुंचने की कोशिश कर रही है। आम कार्यकर्ता भी अब सांसद बन सकता है, इसलिए ये स्ट्रेटजी बसपा सुप्रीमो ने अपनाई है। दोस्तों, कुछ नाम बहुत ज्यादा चर्चा में हैं। सबसे पहला नाम आ रहा है विश्वनाथ पाल जी का। जी हां दोस्तों, विश्वनाथ पाल जी का नाम भी चर्चा में है। कहा जा रहा है जो बसपा प्रदेश अध्यक्ष हैं, उत्तर प्रदेश बसपा अध्यक्ष विश्वनाथ पाल साहब अंबेडकर नगर से चुनाव लड़ सकते हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वो अयोध्या से लड़ सकते हैं। तो प्रदेश अध्यक्ष विश्वनाथ पाल को अंबेडकर नगर या अयोध्या से चुनाव लड़ाए जाने की चर्चा है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश की जालौन सीट को लेकर खबर यह है कि जालौन सीट पर लाला राम अहिरवार को चुनाव लड़ाया जा सकता है। बसपा के कैंडिडेट हो सकते हैं लाला राम अहिरवार, क्योंकि लाला राम अहिरवार साहब झांसी और चित्रकूट मंडल के इंचार्ज हैं और लाला राम अहिरवार के जालौन सीट पर चुनाव लड़ाए जाने की चर्चा तेज है। सूची में इनका भी नाम है, ऐसा कहा जा रहा है। दोस्तों, वहीं मेरठ लोकसभा सीट को लेकर बड़ी खबर आ रही है। मेरठ लोकसभा सीट को लेकर खबर यह है कि मेरठ और आगरा मंडल के कोऑर्डिनेटर, ध्यान से सुनिएगा, मेरठ और आगरा मंडल के इंचार्ज मुनकाद अली साहब को मेरठ से टिकट दिया जा सकता है। कहा जा रहा है कि बसपा की सूची में इनका भी नाम शामिल किया गया है। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इस यहां से मेरठ से मुनकाद अली नहीं, कोई अलग, कोई और मुस्लिम चेहरा हो सकता है। मेरठ से आपको बताऊं दोस्तों, मेरठ से मुसलमान उम्मीदवार ही उतारा जाएगा। कुछ जो नाम हैं जैसे सहारनपुर से, संभल से, मुरादाबाद, लखीमपुर खीरी, आजमगढ़, बरेली और डुमरियागंज, इसके अलावा कई सारी सीटें हैं जहां पर बसपा अपने मुस्लिम उम्मीदवारों को उतार सकती है। तो मुनकाद अली का नाम चर्चा में तेज हो चुका है। वहीं दोस्तों, कन्नौज सीट काफी हॉट सीट मानी जा रही है। कन्नौज सीट कहा जा रहा है कि नौशाद अली, ये भी मुस्लिम चेहरा है, नौशाद अली साहब कन्नौज से चुनाव लड़ सकते हैं।
और नौशाद अली साहब इस समय लखनऊ और कानपुर मंडल के बसपा इंचार्ज हैं, कोऑर्डिनेटर हैं। तो नौशाद अली साहब कन्नौज से चुनाव लड़ सकते हैं। दोस्तों, लालगंज सीट को लेकर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। लालगंज सीट को लेकर चर्चा यह है कि लालगंज से घनश्याम चंद्र खरवार, जी हां, लालगंज सीट याद करिए, लालगंज सीट 2019 में बसपा ने जीता था। यहां से बसपा की महिला सांसद संगीता आजाद ने यहां से चुनाव जीता था। हालांकि संगीता आजाद के बीजेपी में जाने की चर्चा हो चुकी है, तो घनश्याम चंद्र खरवार साहब को लालगंज सीट से टिकट दिया जा सकता है या दिया जा चुका है। खरवार साहब वाराणसी और आजमगढ़ मंडल के इंचार्ज हैं, बीएसपी कोऑर्डिनेटर हैं। तो दोस्तों, बीएसपी ने अपनी रणनीति बदल दी है। बीएसपी अपने कोऑर्डिनेटर्स को, इंचार्ज को लोकसभा का टिकट दे रही है और ये बहुत बड़ी बात है और ये बहुत बड़ा संयोग है, बहुत बड़ा प्रयोग माना जा रहा है। इस बीच नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद को लेकर भी खबर आ रही है कि आकाश आनंद जी को नगीना लोकसभा सीट से चुनाव लड़ाया जा सकता है। दोस्तों, चर्चा इसको लेकर काफी तेज हो चुकी है। नगीना से आकाश आनंद के चुनाव लड़ने की खबर सामने आ रही है। हालांकि बसपा सुप्रीमो ने इसको लेकर अभी मुहर नहीं लगाई है। दोस्तों, मैं फिर बता दूं आपको, चर्चा काफी है। ठीक वैसे ही जैसे चंद्रशेखर आजाद के चुनाव लड़ने की चर्चा है, वैसे ही नगीना से बसपा के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद के चुनाव लड़ने की चर्चा तेज हो चुकी है। दोस्तों, बिजनौर सीट याद करिए, बिजनौर ही वो लोकसभा सीट है जहां से बसपा सुप्रीमो ने 1989 में जीत हासिल की थी। यहां से वो लोकसभा पहुंची थी और वहां पे इसी जिले में एक सीट आई है, नगीना लोकसभा सीट, जहां से अब आकाश आनंद को चुनाव लड़ाए जाने की चर्चा है। नगीना लोकसभा सीट एससी के लिए आरक्षित है और नगीना लोकसभा सीट 2008 के परिसीमन के बाद बनाई गई थी। 2009 में, 2014 में, 2019 में यहां पर चुनाव हो चुका है और पहली बार यहां समाजवादी पार्टी, दूसरी बार भारतीय जनता पार्टी, तीसरी बार बीएसपी ने जीत हासिल की थी। यानी नगीना लोकसभा सीट पर कोई भी अधिकृत नहीं हुआ है अभी कि इन्हीं के गढ़, इनका गढ़ है, इनका गढ़ है, ऐसा नहीं है। तो एससी के लिए आरक्षित है। इस बार माना जा रहा है कि आकाश आनंद को यहां से चुनाव लड़ाया जा सकता है। तो इस बार मौजूदा सांसदों को टिकट ना देकर बसपा सुप्रीमो ने एक बहुत बड़ा प्रयोग किया है। अपने कोऑर्डिनेटर्स को वो टिकट दे चुकी हैं, कहा जा रहा है टिकट घोषित हो चुके हैं। आधा से एक दर्जन इसमें मुस्लिम कैंडिडेट भी हैं। आकाश आनंद का नाम है। कुछ नाम जो चर्चा में थे, कुछ कोऑर्डिनेटर्स जो काफी चर्चा में हैं, कहा जा रहा है इनके नाम शामिल हैं। तो बसपा सुप्रीमो के इस फैसले को लेकर तारीफ भी हो रही है कि बीएसपी बाहर से उम्मीदवार नहीं ला रही है, अपने ही लोगों को टिकट दे रही है, कोई पैराशूट उम्मीदवार नहीं ला रही, स्थानीय लोगों को टिकट दे रही है जो वहां पर धरातल पर काम कर रहे हैं। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। बसपा सुप्रीमो का ये जो प्रयोग है, ये जो सूची सामने आई है, इस सूची में जो नाम सामने आए हैं, इसको लेकर आप क्या कहेंगे? आकाश आनंद को क्या नगीना से चुनाव लड़ना चाहिए, इसको लेकर आप क्या कहेंगे? अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे देश की जनता जागरूक हो। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय संविधान।